नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि नॉर्माटोन सिरप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है नॉर्माटोन सिरप को कैसे लेना चाहिए और नॉर्माटोन सिरप की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि नौर्माटोन सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में नौर्माटोन सिरप को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। नौर्माटों सिरप का उपयोग भूग को बढ़ाने के लिए और allergy वन नजला के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है एलर्जी या नजला के लक्षन जैसे की नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आधी लक्षणों से राहत पाने के लिए नौर्माटोन सिरप का उप्योग किया जाता है, जिन व्यक् में भूग को बढ़ाने के लिए डौक्टर नौर्माटोन सिरप को लेने की सला दे सकते हैं, नौर्माटोन सिरप भूग को बढ़ा कर वजन को भी बढ़ाने में सहायक होती है, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भ सकती है, नौर्माटोन सिरप की वज़ा से वजन बढ़ सकता है, क्योंकि नौर्माटोन सिरप भूग को बढ़ाती है, जिसकी वज़ा से वजन बढ़ सकता है, लेकिन कुछ व्यक्तियों में नौर्माटोन सिरप की वज़ा से भूग कम भी हो सकती है, इसके अलावा नौर् आने का मन होना आधी साइड इफेक्स नौर्माटोन सिरप की वज़र से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि नौर्माटोन सिरप को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है। नौर्माटोन सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। अगर आप भूब को बढ़ाने के लिए नौर्माटोन सिरप को ले रहे हैं, तो नौर्माटोन सिरप को खाना खाने से 30 मिनट पहले लेना ज्यादा अच्छा होता है। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डौक्टर नौर्माटोन 10 मिलिलीटर सिरप को दिन में दो बार लेने की सला देते हैं। लेकिन नौर्माटोन सिरप की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको नौर्माटोन सिरप को लेने से पहले डौक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि नौर्माटोन सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में नौर्माटोन सिरप को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। नौर्माटोन सिरप के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। और नौर्माटोन सिरप को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है क्योंकि नौर्माटोन सिरब को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों में कुछ समय के लिए मानसिक सतरकता कम हो सकती है और नीन्ड अधिक आ सकती है जो व्यक्ति दिन के समय आफिस में जाते हैं। व्यक्तियों को डॉक्टर नॉर्माटोन सिरप को केवल शाम के समय लेने की सला दे सकता है क्योंकि कुछ व्यक्तियों को नॉर्माटोन सिरप को लेने के बाद मींद अधिक आ सकती है जिसकी वजह से उनका ओफिस का काम प्रभावित हो सकता है अब हम जानेंगे कि क्या प्रे महिलाएं स्तनपान करा रही है। उनके लिए नोर्माटोन सिरफ का सेवन करना रेक्मेंडेट नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर की सला के बिना नोर्माटोन सिरफ का सेवन नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के ल